जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है rajniti expert में। और जैसा आप लोगों को पता है, हम cet 12th level के लिए पढ़ रहे हैं और जो आपका पशु परिचर का एग्ज़ाम है जो दिसंबर में होने वाला है, तो ये जो जीके है ये उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि डायरेक्ट फैक्ट पूछे जाते हैं और हम सारे फैक्ट डिटेल के साथ पढ़ रहे हैं, तो आपके दोनों एग्ज़ाम के लिए ये इम्पोर्टेंट है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है rajasthan ki seema rekha। सीमा जो है राजस्थान की वो कौन-कौन से जिलों से टच करती है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जितने भी फैक्ट हैं वो हम सारे देखेंगे इसमें, ठीक है। और ये जो है ये नए जिलों के साथ अपडेटेड है, इसमें जो नए जिलों में बदलाव हुआ है वो सभी फैक्ट इंक्लूड हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप इस मैप को देख लीजिए, ये राजस्थान का मैप है। पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात, इनके साथ जो है राजस्थान की सीमा किधर है, पाकिस्तान के साथ किधर है, ये सारी चीज़ें आप समझ लीजिए। ये फैक्ट हमने कल वाले वीडियो में पढ़े थे, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके देखिए, अभी आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जब आप जो भी फैक्ट इस वीडियो में देखें उसको इस जो मैप है इसके साथ मैच करके आप अच्छे से समझ लीजिए सबको। राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई 5920 किलोमीटर है, ठीक है। इसमें से 1070 किलोमीटर अंतर्राष्ट्रीय सीमा है जो पाकिस्तान के साथ लगती है, और 4850 किलोमीटर अंतर्राज्यीय जो सीमा है वो है जो भारत के पांच राज्यों पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात के साथ लगती है। इसमें से आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा, ये क्वेश्चन पुराने हो चुके हैं। आपसे नहीं पूछेंगे राजस्थान की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी है, किसके साथ लगती है, क्योंकि ये फैक्ट सबको पता है। जो क्वेश्चन आ सकते हैं उनके बारे में हम आगे डिस्कशन करेंगे। अब हम बात करते हैं अंतर्राज्यीय जो क्षेत्र हैं जिनके साथ राजस्थान अपनी सीमा बनाता है उनके बारे में। राजस्थान पांच राज्यों के साथ अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है जो कि हमने अभी देखे हैं। यह उत्तर में पंजाब, उत्तर पूर्व में हरियाणा, पूर्व में उत्तर प्रदेश, दक्षिण पूर्व में मध्य प्रदेश और दक्षिण में गुजरात के साथ अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है। अब यहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि राजस्थान के दक्षिण पूर्व में कौन सा राज्य स्थित है। इस प्रकार से आपसे जो है क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो आप इनको ध्यान रखें कि कौन सा राज्य किस दिशा में स्थित है। अब हम बात कर लेते हैं स्पेसिफिक पंजाब के बारे में। राजस्थान पंजाब के साथ 89 किलोमीटर की जो सीमा है, एरिया है, वो कवर करता है, उसके साथ लगती है सीमा। राजस्थान के दो जिलों श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ की जो सीमा है वो पंजाब से लगती है और पंजाब के दो जिले फाजिलका और मुक्तसर की सीमा राजस्थान के साथ लगती है। अब आपको राजस्थान के दोनों जिले तो याद होने ही चाहिए, इसी के साथ में पंजाब के जो दो जिले हैं वो भी आपको याद होने चाहिए, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन जो है आपसे मिलान करने वालों में पूछ लिए जाएंगे। पंजाब के साथ सर्वाधिक सीमा श्री गंगानगर व न्यूनतम सीमा हनुमानगढ़ की लगती है। पंजाब सीमा के नज़दीक जिला मुख्यालय श्री गंगानगर और जो दूर जिला मुख्यालय स्थित है वो है हनुमानगढ़। अब हरियाणा की बात करते हैं। एक हजार दो सौ बासठ किलोमीटर की सीमा जो है वो राजस्थान हरियाणा के साथ साझा करता है और राजस्थान के आठ जिले इसमें लगते हैं, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, नीमका थाना, कोटपुतली बहरोड, खैरथल तिजारा, अलवर और डीग। ये जो आठ जिले हैं ये हरियाणा के साथ सीमा साझा करते हैं और हरियाणा के सात जिले लगते हैं। कौन कौन से हैं? सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी और मेवात। तो आपको ये सारे याद रखने हैं। हरियाणा के साथ सर्वाधिक सीमा हनुमानगढ़ की लगती है और हरियाणा सीमा पर क्षेत्रफल में बड़ा जिला कौन सा है? चूरू। अगर सर्वाधिक सीमा पूछी जाए तो जवाब आएगा हनुमानगढ़, और अगर आपसे क्षेत्रफल पूछा जाए तो आएगा चूरू। तो इसमें आप कंफ्यूज ना हो। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के साथ 877 जो किलोमीटर है उसकी सीमा साझा करता है। राजस्थान के तीन जिले लगते हैं, डीग, भरतपुर और धौलपुर। और उत्तर प्रदेश के दो जिले लगते हैं, कौन कौन से? मथुरा और आगरा। अब बात करते हैं मध्य प्रदेश के बारे में। 1600 किलोमीटर जो है वो राजस्थान के साथ सीमा लगती है और 10 जिले राजस्थान के मध्य प्रदेश को टच करते हैं। कौन कौन से हैं? धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, बारां, झालावाड़, कोटा, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा।
और मध्य प्रदेश के भी 10 जिले लगते हैं, झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, नीमच, अगर मालवा, राजगढ़, गुना, शिवपुरी, श्योपुर और मुरैना। ये जो 10 जिले हैं ये राजस्थान के 10 जिलों के साथ सीमा बनाते हैं। और कितनी बनाते हैं? 1600 किलोमीटर की। मध्य प्रदेश के साथ सर्वाधिक सीमा झालावाड़ और जो न्यूनतम सीमा है वो भीलवाड़ा की लगती है। और सीमा के नज़दीक जो मुख्यालय है वो है धौलपुर और जो दूर मुख्यालय है वो है भीलवाड़ा। अब बात करते हैं गुजरात के बारे में। तो 1022 किलोमीटर की सीमा जो है गुजरात राजस्थान के साथ साझा करता है। इसमें राजस्थान के छह जिले हैं, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, सिरोही, सांचौर और बाड़मेर। और गुजरात के भी छह जिले हैं, कच्छ, बनासकांठा, साबरकांठा, अरावली, माही सागर और दाहोद। तो दोनों के छह छह जिले हैं। राजस्थान में सबसे लंबी अंतर्राज्यीय सीमा मध्य प्रदेश के साथ है 1600 किलोमीटर, जबकि सबसे छोटी अंतर्राज्यीय सीमा पंजाब के साथ है 89 किलोमीटर। आपको इनका क्रम भी याद होना चाहिए, तो इनका क्रम भी आप याद करें कि सबसे ज़्यादा किसकी है, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम और फिर सबसे कम। राजस्थान के झालावाड़ जिले की अंतर्राज्यीय सीमा सबसे लंबी है जो मध्य प्रदेश के साथ लगती है। राजस्थान के परिधीय जिले, अब परिधीय जिले क्या हैं? जैसे राजस्थान की जो आकृति है, इस आकृति के ऊपर जो स्थित हैं, जो राजस्थान की परिधि बनाते हैं, वो कौन कौन से जिले हैं? तो 28 जिले लगते हैं। ये नंबर आपको याद होना चाहिए, जिलों के नाम आपसे नहीं पूछे जाएंगे। गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, नीमका थाना, कोटपुतली बहरोड, खैरथल तिजारा, अलवर, डीग, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, बारां, झालावाड़, कोटा, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, सिरोही, सांचौर, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर और अनूपगढ़, जो नया बना है अभी। तो आपको याद होना चाहिए कि परिधीय जिले कितने हैं, 28। आपको सिर्फ नंबर याद होना चाहिए कि 28 जिले जो है वो परिधीय जिले हैं राजस्थान के। नेक्स्ट है राजस्थान के अंतर्राज्यीय सीमा वाले जिले, जो देश के अंदर ही सीमा बनाते हैं, वो जिले कितने हैं? 25। आपको सिर्फ नंबर याद होना चाहिए, जिलों के नाम आपसे नहीं पूछे जाएंगे। राज्य के केवल अंतर्राज्यीय सीमा वाले जिले जो केवल अंतर्राज्यीय बनाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा है वो नहीं बनाते।
तो दो जिले बनाते हैं, बाकी बच गए कितने 25 में से 23। ठीक है, तो आप इसको इस प्रकार याद रख सकते हैं, 23 जिले अंतर्राज्यीय बनाते हैं और कुल जो है वो 25 हैं। अंतर्वर्तीय जिले जो किसी अन्य राज्य या राष्ट्र के साथ कोई सीमा नहीं बनाते हैं तो वो हैं 22। अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित जिले तो 5 जिले स्थित हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर, इन पांचों के नाम आपको याद होने चाहिए, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, अनूपगढ़ और श्रीगंगानगर। अनूपगढ़ जो है वो आपको खास करके याद होना चाहिए क्योंकि ये नया बना है, तो अनूपगढ़ आप याद रखें। आपसे पूछ लिया जाए कि जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं राजस्थान के जिले, उसमें नया जिला कौन सा ऐड हुआ है, तो आपको पता होना चाहिए अनूपगढ़। केवल अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित जिले तो 3 हैं जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं। राजस्थान के दो ऐसे जिले हैं जिनकी अंतर्राज्यीय एवं अंतर्राष्ट्रीय सीमा दोनों हैं, तो गंगानगर और बाड़मेर। गंगानगर की बनती है पाकिस्तान और पंजाब से, बाड़मेर की पाकिस्तान और गुजरात से। ठीक है, तो टोटल 5 जिले हमने पढ़े हैं जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं, लेकिन 2 जिले ऐसे हैं जो अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों बनाते हैं। ठीक है, तो कौन कौन से हैं? गंगानगर और बाड़मेर। और जो सिर्फ अंतर्राष्ट्रीय बनाते हैं वो हैं 3, जैसलमेर, बीकानेर और अनूपगढ़। राजस्थान के 4 जिले ऐसे हैं जिनकी सीमा दो दो राज्यों से लगती है, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, आप ध्यान रखें। हनुमानगढ़ है जिसकी 2 राज्यों से लगती है, पंजाब और हरियाणा से। डीग है हरियाणा और उत्तर प्रदेश से। धौलपुर है उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश से। बांसवाड़ा है मध्य प्रदेश और गुजरात से। सर्वाधिक जिलों से सीमा जयपुर ग्रामीण की लगती है जो 11 जिलों से लगती है। सबसे कम जिलों से सीमा किसकी लगती है? तो जयपुर शहरी जो है उसकी सिर्फ एक के साथ जयपुर ग्रामीण से, और जोधपुर शहरी जो है उसकी लगती है जोधपुर ग्रामीण से। तो ये 2 जिले ऐसे हैं जिनकी सबसे कम जिलों के साथ सीमा लगती है। अब है अंतर्राष्ट्रीय रेडक्लिफ रेखा। अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं जो राजस्थान के साथ साझा होती हैं उनके बारे में। रेडक्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के मध्य स्थित है। इसके संस्थापक सर सिरिल एम रेडक्लिफ को माना जाता है। तो ये नाम आप याद रखें, सर सिरिल एम रेडक्लिफ। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 14-15 अगस्त को उन्नीस सौ सैंतालीस में, जब भारत और पाकिस्तान अलग हुए थे।
ठीक है, भारत और पाकिस्तान अलग हुए थे तब इस सीमा का निर्माण किया गया था। इसकी भारत के साथ कुल लंबाई कितनी है? 3310 किलोमीटर, अर्थात 3310 किलोमीटर जो है इसकी कुल लंबाई है। रेडक्लिफ रेखा पर भारत के चार राज्य स्थित हैं। कौन कौन से? जम्मू कश्मीर 1216 किलोमीटर, पंजाब 547 किलोमीटर, राजस्थान 1070 और गुजरात 512। आपको इसमें तीन फैक्ट याद रखने हैं। जम्मू कश्मीर के साथ सबसे ज्यादा, गुजरात के साथ सबसे कम और राजस्थान के साथ कितनी है? 1070 किलोमीटर। रेडक्लिफ रेखा के साथ सर्वाधिक सीमा राजस्थान 1070 किलोमीटर बनाता है। ये फैक्ट यहां पर गलत है, ये है जम्मू कश्मीर। ठीक है, और अगर हम जम्मू कश्मीर को अलग अलग काउंट करते हैं तो फिर राजस्थान है 1070 किलोमीटर। रेडक्लिफ रेखा के साथ सबसे कम सीमा गुजरात 512 किलोमीटर। रेडक्लिफ रेखा के सर्वाधिक नज़दीक जो राजधानी मुख्यालय है वो है श्रीगंगानगर और जो सबसे दूर राजधानी मुख्यालय है वो है जयपुर। रेडक्लिफ रेखा पर क्षेत्र में सबसे बड़ा राज्य राजस्थान, क्योंकि जम्मू और कश्मीर जो है अलग अलग हो चुके हैं। तो जो हमने अभी डिस्कस किया था 1216 किलोमीटर ये अलग अलग बढ़ चुकी है, तो सर्वाधिक अब राजस्थान बनाता है। तो इस फैक्ट को आप खास करके ध्यान रखें, बिल्कुल नया फैक्ट है, आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि पहले वाले जितने भी हैं सबने जम्मू एंड कश्मीर याद किया होगा, जो कि अब नहीं है, अब राजस्थान बनाता है 1070 किलोमीटर। रेडक्लिफ रेखा पर क्षेत्र में सबसे छोटा राज्य पंजाब। रेडक्लिफ रेखा के साथ राजस्थान की कुल सीमा 1070 किलोमीटर है, जो राजस्थान के पांच जिलों से लगती है। श्री गंगानगर, अनूपगढ़, बीकानेर, जैसलमेर के साथ चार सर्वाधिक और बाड़मेर के साथ सबसे कम 228। तो आप इन दोनों को याद रखें। रेडक्लिफ रेखा राज्य में उत्तर में गंगानगर के हिंदूमल कोट से दक्षिण में बाड़मेर के बाखासर गांव तक विस्तृत है। अर्थात उत्तर में पूछी जाए तो गंगानगर के हिंदूमल कोट से लेकर दक्षिण में बाड़मेर के बाखासर गांव तक जो है रेडक्लिफ रेखा स्थित है। रेडक्लिफ रेखा पर पाकिस्तान के नौ जिले, पंजाब प्रांत का बहावलपुर, बहावलनगर और रहीम यार खान। और सिंध प्रांत के घोटकी, सुक्कुर, खैरपुर, संघर, उमरकोट और थारपारकर राजस्थान से सीमा बनाते हैं। अर्थात कुल पूछे जाएं तो नौ है। पंजाब प्रांत के पूछे जाएं तो तीन है, बहावलपुर, बहावलनगर और रहीम यार खान। और सिंध प्रांत के पूछे जाएं तो पांच हैं। आप इनको अलग अलग याद रखें। राजस्थान के साथ सर्वाधिक सीमा बहावलपुर की लगती है और राजस्थान के साथ न्यूनतम सीमा खैरपुर की लगती है। पाकिस्तान के दो राज्य या प्रांत जो राजस्थान से छूते हैं तो पंजाब और सिंध। तो ये थी जानकारी rajasthan ki seema रेखाओं के बारे में। अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसकी बनती है, कितने जिलों से बनती है, अंतर्राज्यीय सीमा किसकी बनती है, कितने जिलों के साथ, जो सारी डिटेल थी वो हमने इस वीडियो में डिस्कस की है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो ये आपको अवेलेबल हो जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल rajniti expert के ऊपर, और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कीजिए। आपकी जो एग्ज़ाम है उससे रिलेटेड जो भी न्यूज़ है या अपडेट है या जो करंट न्यूज़ होती हैं वो सभी और पीडीएफ, ये सारी चीज़ें आपको हमारे इस टेलीग्राम चैनल rajniti expert के ऊपर मिल जाएंगी। वीडियो आपको कैसा लगा लाइक, कमेंट और शेयर के माध्यम से बताइए। आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि कोई भी नया वीडियो आए तो आपको उसकी अपडेट मिलती रहे। वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।